हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel jobs in shorts पे। हमेशा की तरह आज मैं फिर से आपके लिए एक नई vacancy की जानकारी लेकर आया हूं दोस्तों, जो कि हमारे पास निकल कर आई है टाटा मेमोरियल सेंटर की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, ये vacancy है TMC Recruitment 2022, जिसे कि एक सौ चौंसठ मल्टीटास्किंग स्टाफ और DEO पोस्ट के लिए जारी किया गया है। सैलरी की बात की जाए तो ये आपको दस हज़ार रुपये से लेकर साठ हज़ार रुपये पर मंथ की आकर्षक सैलरी मिल जाएगी दोस्तों, जबकि जॉब लोकेशन आपका बिहार ही रहेगा। अगर बात कर ले इस फॉर्म का आवेदन करने के लिए अप्लाई मोड क्या रखा गया है, तो ये वॉक इन इंटरव्यू के थ्रू ही कंडक्ट करवाया जाएगा दोस्तों। इस vacancy के बारे में डिटेल में जान लेते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम हर रोज आपके लिए नई नई vacancy की जानकारी लेकर आते ही रहते हैं। साथ ही इस वीडियो को पूरा देखें और लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं पोस्ट वाइज vacancy डिटेल्स की। तो मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए बारह पोस्ट है, टेक्निकल ऑफिसर के लिए दो पोस्ट है, टेक्निकल कोऑर्डिनेटर डेटा के लिए एक पोस्ट, जबकि टेक्निकल कोऑर्डिनेटर मेडिकल के लिए भी एक पोस्ट है। डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए अड़तीस पोस्ट है, फील्ड इन्वेस्टिगेटर के लिए दो पोस्ट है, रिसर्च असिस्टेंट और डेटा एंट्री ऑपरेटर एचपीवी के लिए एक एक पोस्ट है। वहीं बात कर ले नर्स पोस्ट के लिए तो इसके लिए चौबीस vacancy है। वहीं पेशेंट असिस्टेंट के लिए अड़तीस पोस्ट है, फार्मासिस्ट के लिए छह पोस्ट है, जबकि मल्टीटास्किंग स्टाफ कैंसर स्क्रीनिंग के लिए अड़तीस पोस्ट है। अगर बात कर लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो जिन कैंडिडेट्स ने class tenth, twelfth, D pharma, GNM, BMS, BHMS, BSc, BDS, B pharma, graduation, MSW या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा या एमडीएस, एमपीएच या एमसीए कर रखा है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या यूनिवर्सिटी से, वो सारे कैंडिडेट्स के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर बात कर ले पोस्ट वाइज एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए कैंडिडेट्स का टेंथ पास होना जरूरी है, जबकि टेक्निकल ऑफिसर स्टाफ के लिए जिन कैंडिडेट्स ने बीडीएस, एमडीएस या एमपीएच कर रखा है वो सारे कैंडिडेट्स के लिए आवेदन कर पाएंगे। टेक्निकल कोऑर्डिनेटर डेटा के लिए जिन कैंडिडेट्स ने ग्रेजुएशन या फिर एमसीए कर रखा है वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे, जबकि टेक्निकल कोऑर्डिनेटर मेडिकल के लिए जिन कैंडिडेट्स ने कैंडिडेट्स ने एमडीएस या एमपीएच कर रखा है वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जिन कैंडिडेट्स ने ट्वेल्थ पास कर रखा है वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे, जबकि फील्ड इन्वेस्टिगेटर पोस्ट के लिए कैंडिडेट्स का ग्रेजुएशन, एमएसडब्ल्यू या पोस्ट ग्रेजुएशन किया होना जरूरी है। अगर बात कर ले रिसर्च असिस्टेंट की, तो इस पोस्ट के लिए जिन कैंडिडेट्स ने BDS, BAMS, BHMS, MDS या पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा कर रखा है वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे, जबकि डेटा एंट्री ऑपरेटर एचपीवी के लिए जिन कैंडिडेट्स ने ट्वेल्थ पास कर रखा है वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं बात करें नर्स पोस्ट के लिए, तो इसके लिए जिन कैंडिडेट्स ने जीएनएम या बीएससी नर्सिंग कर रखा है वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। पेशेंट असिस्टेंट के लिए जिन कैंडिडेट्स ने ग्रेजुएशन, एमएसडब्ल्यू या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा है वो आवेदन कर पाएंगे। फार्मासिस्ट पोस्ट के लिए जिन कैंडिडेट्स ने डी फार्मा या बी फार्म कर रखा है वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे, जबकि मल्टीटास्किंग स्टाफ कैंसर स्क्रीनिंग के लिए जिन कैंडिडेट्स ने क्लास टेंथ पास कर रखा है वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर सैलरी डिटेल्स की बात किया दोस्तों पोस्ट वाइज, तो एमटीएस यानी मल्टीटास्किंग स्टाफ को मिल जाएगी दस हज़ार रुपये से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ तक की सैलरी। टेक्निकल ऑफिसर को मिल जाएगी पैंतालीस हज़ार रुपये से लेकर साठ हज़ार रुपये पर मंथ तक की सैलरी। टेक्निकल कोऑर्डिनेटर डेटा और टेक्निकल कोऑर्डिनेटर मेडिकल को मिल जाएगी चालीस हज़ार रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये पर मंथ तक की सैलरी। डेटा एंट्री ऑपरेटर को मिल जाएगी बारह हज़ार रुपये से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ तक की सैलरी। फील्ड इन्वेस्टिगेटर को मिल जाएगी बारह हज़ार रुपये पर मंथ तक की सैलरी। रिसर्च असिस्टेंट को मिल जाएगी पच्चीस हज़ार से लेकर चालीस हज़ार तक। डेटा एंट्री ऑपरेटर को मिल जाएगी बारह हज़ार रुपये की सैलरी, जबकि नर्स को मिल जाएगी अठारह हज़ार से लेकर बाईस हज़ार रुपये तक। पेशेंट असिस्टेंट को मिल जाएंगे पंद्रह हज़ार रुपये से लेकर बीस हज़ार रुपये तक। फार्मासिस्ट को मिल जाएंगे बीस हज़ार रुपये से लेकर बाईस हज़ार रुपये पर मंथ तक, जबकि multitasking staff, cancer screening candidates को मिल जाएंगे दस हज़ार रुपये से लेकर बारह हज़ार रुपये पर मंथ तक की सैलरी। अगर बात की जाए एप्लीकेशन फ़ी की, तो ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है दोस्तों, यानी इस फॉर्म का आवेदन करने के लिए आपको कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना है। वहीं बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की, तो ये रिटन एग्जामिनेशन और इंटरव्यू पे ही बेस्ड होगा दोस्तों। और अगर अंत में बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो इस नोटिफिकेशन को जारी किया गया था सोलह नवंबर दो हज़ार बाईस को, जबकि वॉक इन डेट इंटरव्यू के लिए रखा गया दोस्तों चौदह दिसंबर दो हज़ार बाईस। अगर बात की आप इस फॉर्म के लिए कैसे आवेदन कर पाते, तो सबसे पहले दोस्तों आपको इसका Official Notification डाउनलोड करना है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद आपको नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ना है। पढ़ने के बाद लगता है कि आप इसके लिए एलिजिबल हो, तो फिर आपको जो भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं उसको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच करके ये जो मैं सेंटर आपको हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ इस पर विजिट करना है। ये एड्रेस है दोस्तों Homi Bhabha cancer hospital research and centre, Shri Krishna medical college and hospital campus, Umanagar, Muzaffarpur, Bihar आठ चार दो शून्य शून्य चार। अब अगर वही बात किया दोस्तों walk in interview date details की, तो इसे आप इस वीडियो को पॉज करके आसानी से देख सकते हो, क्योंकि अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग इंटरव्यू डेट्स रखी गई है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस शॉर्ट वीडियो में आपको इस vacancy से रिलेटेड सारी जानकारी अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है या फिर कोई क्वेश्चन है तो उसे आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। साथ ही अगर आप हमारे youtube चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और अगर आप हमसे पहले से जुड़े हुए हैं तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमें कमेंट करिए, जरूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। तो फिर मिलता हूँ दोस्तों एक नए वीडियो में एक नई vacancy की जानकारी लेकर। जय हिंद।